अगर आप HDFC का किसी भी प्रकार का फाइनल्स प्रड़क्त लेना चाह रहे हैं तो आपके लिए बुरी खबर है अगर आप HDFC की भी कस्टमर हैं तो भी आपके लिए बुरी खबर यह है कि RBI ने क्रेडिट कार्ड को लांच करने से रोक लगा दिया है तोया कि हुआ कि यहां कि सब्सक्राइब किसी प्रकार का क्रेडिट कार्ड जो डिजीटल 2.0 है या किसी प्रकार का Chance नहीं कर सकती है इसमें हुआ यह था कि 21 और 22 नमबर को डिजिटल जो भी टांजेक्शन है कम्प्लीटली ये बंध हो गया था मतलब 21 और 22 नमवर को पूरे-पूरे-बारा घंटे के लिए कोई भी टांजेक्शन नहीं हो रहे थे यानि कि पंट टांसफर आई-एम-पेस जो भी है डिजिटल टांजेक्शन पूरी तरफ से ठफ हो तो इसमें क्या है HDFC ने बताया कि यहां जो है जो भी उसका डेटा सेंटर है वहां पर पावर कट हो गया था तो उसकी वजह से यह जो भी है डिजिटल टांजेक्शन वगरे सारी चीज़ यह फेल हो जा रहे थी जो भी है डिजिटल टांजेक्शन नहीं हो रहा तो तो इस कि को देखते हुए और बेने भी बड़ा एक्शन लिया है कि अब जो है HDFC कोई भी क्रेडिट कार्ड या उसका जो डिजिटल टूपोर्ट ओ या किसी भी प्रकार का एप फिलहाल जो है लॉंच नहीं कर सकती तो यह जो टेंप्रोरी बैन लगा हुआ है यह ऐसा नहीं की पर् अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा को अच्छा लगा तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करें कुछ डाउट है नीचे कमेंट्स करें थैंक्स पर वाचिंग दे वीडियो